हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है स्टडी पॉइंट यूट्यूब चैनल पर। इस पर्टिकुलर टॉपिक में आज हम यूपी ट्रिपल एस सी द्वारा मंडी परिषद का जो एग्ज़ाम होना है, इस एग्ज़ाम के तहत कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक को हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, जैसा कि एग्ज़ाम कब होना है और इसका syllabus क्या है और एग्ज़ाम का पैटर्न क्या है। तो सबसे पहले अगर अभी तक आपने स्टडी पॉइंट यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि एग्ज़ाम का पैटर्न क्या है और इसका syllabus क्या है। देखिए, समान बुद्धि से, समान ज्ञान से, समान विज्ञान से और अंक गणित और समान हिंदी से क्वेश्चन पूछे जाने हैं। और आपको ध्यान में देना है कि इस एग्ज़ाम में नेगेटिव मार्किंग को इंक्लूड किया गया है। मतलब कि अगर आपके दो क्वेश्चन गलत होते हैं तो आपके एक क्वेश्चन का जो नंबर आपको मिलना है वो डिडक्ट हो जाएगा, यानी कि काट लिया जाएगा। तो ये है। और रही बात एग्ज़ाम की कि एग्ज़ाम कब होना है, तो देखिए अभी तो ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं आई है, बट अगर एग्ज़ाम मार्च तक मार्च तक नहीं हुआ तो ये एग्ज़ाम आफ्टर इलेक्शन कंडक्ट कराया जाएगा। तो ये तो रही एग्ज़ाम कब होना है। तो देखिए वैसे अभी हमारा है जनवरी चल रहा है, जनवरी के बाद अगर मार्च में एग्ज़ाम होता है तो हमारे पास सिर्फ दो मंथ का ही समय है, दो महीने का ही समय है। तो आप लोगों को अपनी स्टडीज़ बहुत ही तेज़ी से स्टार्ट कर देनी चाहिए। ये आप लोग को नहीं देखना है कि एग्ज़ाम कब होना है कब नहीं होना है, आपका काम है स्टडी करते रहना, तो आप लोग वो करते रहिए। फिलहाल हम लोग डिस्कशन स्टार्ट करते हैं कि syllabus क्या है इसका। पैटर्न मैंने बता दिया है कि नेगेटिव मार्किंग है और आपको चार सेक्शन से क्वेश्चन पूछे जाने हैं। हर सेक्शन से पचास पचास नंबर, सॉरी पचास पचास क्वेश्चन होंगे और टोटल एक सेशन होगा सौ नंबर का, यानी कि टोटल चार सौ होंगे और समय रहेगा दो घंटा। syllabus का हमने एक बार आपको डिटेल में इसका इसका जो वीडियो चैनल पे अपलोड है आप उसको भी देख लीजिएगा। इसमें हम लोग जल्दी से देख लेते हैं कि syllabus क्या है। समान बुद्धि से क्वेश्चन पूछे जाने हैं, समान ज्ञान से क्वेश्चन पूछे जाने हैं। समान ज्ञान से हमेशा की तरह जो कंप्यूटर से रिलेटेड होंगे क्वेश्चन, यूपी से रिलेटेड क्वेश्चन होंगे, राजनीति से होगा, इकोनॉमिक्स से होगा और इतिहास से क्वेश्चन पूछे जाने हैं। देखिए इसका डिटेल में डिस्कशन का वीडियो चैनल पे अपलोड है, आप उसको देख लीजिएगा। समान हिंदी से भी क्वेश्चन पूछे जाने हैं। देखिए अगर आपने UP triple S C, UP triple S C द्वारा जो वीडियो का एग्ज़ाम कंडक्ट कराया गया था उसमें अगर आपने हिंदी पढ़ी है तो वही सेम syllabus है, जीके का भी syllabus सेम है, बस एक अलग से एडिशनल टॉपिक ऐड किया गया है, वो है मैथ्स। और मैथ्स भी आपका जो है ज़्यादा हाई लेवल का नहीं पूछा जाना है, मैथ्स आपका जो पूछा जाना है वो टेंथ लेवल की मैथ्स होगी। तो मैथ्स का जो लेवल है बहुत ज़्यादा हाई नहीं है। हालांकि जो लेखपाल की जो परीक्षा होनी है उसमें जो मैथ्स का लेवल है वो हल्का सा हाई कर दिया है, टेन प्लस टू रख दिया है। तो हिंदी का syllabus ये है। तो हमने बताया कि एग्ज़ाम अगर मार्च तक नहीं होता है तो ये एग्ज़ाम जाएगा आफ्टर इलेक्शन। तो वीडियो को आप लोग लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you so much for watching. Thank you.